मंसौर के मलहारगर विधानसबा सीट से कॉंग्रिस प्रत्याशी परशुराम सिसोधिया के आसो निकल आए यहां के मेगवाल समाज ने शामलाल जोगचंद को टिकेट नहीं देने पर कॉंग्रिस का विरोध किया उन्होंने कॉंग्रिस का भहिशकार भी किया है इस वीडियो में देखा जा सकता है कि परशुराम कॉंग्रिस प्रत्याशी कारले की ओपनिंग में रोने लगे बताया जा रहा है कि इसके पीछे का कारण उनके पार्टी के विरोध से जुड़ा हुआ है बतादे कि बलहारगर सीट से कॉंग्रिस ने परशुराम से सूदिया को उमीदवार खूशित किया है लेकिन इसके बाद एक मुद्धा भी उठ रहा है अन्य कॉंग्रिस साथियों और समर्ट्यों की बीच असंतोश बढ़ रहा है क्योंकि वे चाहते हैं कि उमीदवारी परशुराम से चीन कर उनके पसंदिदा उमीदवार को मौका मिले हाला कि परशुराम उमीदवार बनने के बाद थोड़ी उदासे दिखा रहे हैं ये सबी विवाद से परिशान परशुराम से सोधिया काराले की ओपनिंग में भावो को करोने लगे। उन्होंने अपने समर्थकों के सामने कहा कि मेरा टिकेट बदला जाने का खत्रा है। ऐसा बोलकर उन्होंने दिखाया कि वे बहुत ही चिंतित है। हालाकि इस वीडियो में कुछ लोग तो परशुराम से सोधिया की साती भावनाओं का समर्थन करते हुए नजर आ रहे हैं। वही शामलाल के समर्थक इसे जनता की सानुभूती हासिल करने के लिए भाय गए घड़ी आली आसु करार दे रहे हैं।